Welcome back, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल के AMU class में। जैसा कि आप जानते हैं मित्रों, AMU class रोजाना शाम सात बजे आपको देता है बाल विकास मनोविज्ञान मैराथन क्लास। और आज की मैराथन क्लास की सातवां भाग है, यानी भाग सात मैराथन क्लास का मैं आपको देने वाला हूं। और उसमें मैं आपको पंद्रह back to back question important देने वाला हूं, जो आगामी CTET की परीक्षा में और UP TET की परीक्षा में भी लाभदायक होने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन हमारे मैराथन क्लास सेवन का। और देखिएगा हमारा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है मित्रों। लेकिन क्लास शुरू करने से पहले एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अगर आप चैनल पर पहली मर्तबा जुड़ रहे हैं तो पूरा वीडियो देखिएगा। देखने के बाद अगर आपको लगता है कि AMU class से ये मैराथन क्लास हमारे लिए लाभदायक है तो प्लीज़ चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, ताकि आगे का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। और अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा, एक लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। आइए देखते हैं question number one marathon class seven का पहला क्वेश्चन आज क्या कह रहा है। क्वेश्चन पूछ रहा है मित्रों, संज्ञानात्मक विकास द्वारा समर्थित है। संज्ञानात्मक विकास द्वारा इनमें से कौन सा समर्थित है? ए, यथासंभव प्रासंगिक और अच्छी तरह से डिजाइन किए गए परीक्षण आयोजित करना। बी, पारंपरिक तरीकों से सुदृढ़ करने वाला गतिविधियां प्रस्तुत करना। सी, समृद्धि और विविध वातावरण प्रदान करना। और डी, सहयोग की तुलना में व्यक्तिगत गतिविधियों पर अधिक ध्यान केंद्रित करना। तो संज्ञानात्मक विकास द्वारा समर्थित इन चारों में से कौन सा ऑप्शन है? क्वेश्चन नंबर वन का यही पूछना है। तो फटाफट कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करिए, नए हैं तो जुड़ जाइए, subscribe करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आगे के नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इस समय चल रहा है CTET marathon class, back to back पंद्रह क्वेश्चन मैं इस बताऊंगा आपको रोजाना शाम सात बजे आपके अपने चैनल AMU classes पे। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। संज्ञानात्मक विकास द्वारा समर्थित है, तो क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों सी, समृद्धि और विविध वातावरण प्रदान करना। संज्ञानात्मक विकास द्वारा समर्थित क्या है? समृद्ध यानी समृद्ध और विविध वातावरण प्रदान करना संज्ञानात्मक विकास द्वारा समर्थित है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखिएगा क्वेश्चन नंबर दो हमारा क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर दो हमारा पूछ रहा है मित्रों कि मानव विकास है। मानव विकास क्या है? मात्रात्मक है, गुणात्मक है, कुछ हद तक अचूक है, या डी कह रहा है कि मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों है। मानव का जो विकास है इन चारों में से क्या है? यही क्वेश्चन नंबर दो का हमारे पूछना है। तो फटाफट कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स डालिए, क्लास कैसी लगती है, और लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। क्वेश्चन नंबर दो का पूछना है मानव विकास है, तो मानव विकास क्या है मित्रों? तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर हो जाएगा डी, मात्रात्मक और गुणात्मक, यानी मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों का कॉम्बिनेशन है मानव विकास। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन देखिएगा मित्रों, क्वेश्चन नंबर तीन हमारा क्या पूछ रहा है? प्राकृतिक पोषण बहस से क्या तात्पर्य है? प्राकृतिक पोषण जो है उसके बहस से क्या मतलब अर्थ है, क्या उसका मायने है, क्या तात्पर्य है उसका, ये पूछ रहा है। ए अनुवांशिकी और पर्यावरण, बी व्यवहार और पर्यावरण, सी पर्यावरण और जीव विज्ञान, डी पर्यावरण और परवरिश। यानी प्रकृति पोषण जो है उसका तात्पर्य क्या हुआ, उसका अर्थ क्या कहना चाहता है, कहने का मतलब उसके कि प्रकृति पोषण का अर्थ इन चारों में से क्या निकलेगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर तीन का यही पूछना है। तो क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों? तो क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर हो जाएगा ए अनुवांशिकी और वातावरण। प्रकृति पोषण का मतलब ये हुआ अनुवांशिकी और, और पर्यावरण। ठीक है, वातावरण कह रहे थे, सॉरी पर्यावरण, अनुवांशिकी और पर्यावरण है प्रकृति पोषण का अर्थ। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार स्क्रीन पे आपके पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर चार, निम्नलिखित में से कौन सा समाजीकरण की निष्क्रिय एजेंसी है? निष्क्रिय मित्रों, निम्न में से कौन सा समाजीकरण की निष्क्रिय एजेंसी है? सक्रिय नहीं, निष्क्रिय। हेल्थ क्लब, परिवार, इको क्लब या सार्वजनिक पुस्तकालय। क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर कमेंट्स बॉक्स में डालिए फटाफट। चैनल पर नए हैं तो जुड़ जाइए मित्रों, लाइक और शेयर करना मत भूलिए। रोजाना शाम सात बजे, रोजाना शाम सात बजे वीडियो आपको मैराथन क्लास CTET को देखते हुए जो आपके आगामी इकतीस जनवरी को होने वाले हैं अगले महीने में, इसको देखते हुए मैराथन क्लास चल रही है। और इस क्लास में CTET जिस तरह के क्वेश्चन पूछता है बाल विकास मनोविज्ञान में, वही क्वेश्चन मैं आपको बैक टू बैक पंद्रह देता हूँ, बीस प्लस करके आएंगे, मेरी गारंटी है अगर चैनल में जुड़े हुए हैं तो। तो निम्नलिखित में से कौन सा समाजीकरण की निष्क्रिय एजेंसी है? क्वेश्चन नंबर चार का यही पूछना है। तो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों डी, सार्वजनिक पुस्तकालय समाजीकरण की निष्क्रिय एजेंसी है। समाजीकरण में सार्वजनिक पुस्तकालय का कोई रोल नहीं है, हेल्थ क्लब का है, परिवार का है, इको क्लब का है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखिएगा क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच हमारा क्या पूछ रहा है? वायोगास्की के सिद्धांत में, यानी वायोगास्की ने जो सिद्धांत दिया उनके सिद्धांत में विकास के किस पहलू की अपेक्षा की जाती है? वायोगास्की के सिद्धांत में विकास के किस पहलू की अपेक्षा की जाती है? सामाजिक की, सांस्कृतिक की, जैविक की या भाषाई की? यानी उसका पूछना है मित्रों कि वायोगास्की ने जो सिद्धांत दिया उसमें विकास के किस पहलू को उपेक्षा की जाती है? इन चारों में सामाजिक की उपेक्षा की जाती है, सांस्कृतिक की, जैविक की या भाषाई की। क्वेश्चन नंबर पांच का ये पूछ रहा है। तो चलिए फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट डालिए, लाइक करिए और शेयर करिए अपने दोस्तों में, मित्रों में, जो पहली बार, पहली बार फर्स्ट, ठीक है, जो फर्स्ट टाइम CTET के एग्जाम में बैठने जा रहे हैं उनको पेपर को बहुत कुछ समझना जरूरी है। अगर उसने समझना मिस कर दिया तो मित्रों आप जो है CTET नहीं निकाल पाएंगे और अगली सुपर टेट की जो भर्ती आने वाली है, यानी जो टीचर की भर्ती आने वाली है, उसमें आप अफसोस करेंगे। ठीक है, तो इसलिए अफसोस ना हो, उससे पहले आपको जुड़ जाना चाहिए AMU class से। चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर क्या हो जाएगा। वायोगास्की के सिद्धांत में विकास के किस पहलू की उपेक्षा की जाती है? तो क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर हो जाएगा सी, जैविक की। वायोगास्की के सिद्धांत में विकास के जिस पहलू की उपेक्षा की जाती है वो है जैविक। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर छह क्या पूछ रहा है मित्रों हमारा? क्वेश्चन नंबर छह पूछ रहा है निम्न में से कौन सा चरण, यानी इन चारों में से कौन सा जो चरण है तब सम्मिलित होता है जब शिशु अपनी आंखों, कानों और हाथों से थिंक करते हैं। मतलब थिंक में से सोचना, लेकिन वो सोच किससे रहा है? वो बच्चा सोच रहा है अपनी आंखों के जरिए, वो बच्चा सोच रहा है अपने कानों के जरिए, वो बच्चा सोच रहा है अपने आंखों से। यानी आप, आप उसको छूते हैं तो वो अपनी आंखों से आपको देख के, अपने कानों से सुन के और अपने हाथों से छू के, छू के जो है वो आपको थिंक करते हैं। तो कौन सा चरण इसमें से है जिसमें बच्चा आंख, कान और हाथ से थिंक करते हैं? कंक्रीट परिचालन चरण, पूर्व परिचालन चरण, सेंसर, सेंसरी मोटर अवस्था या औपचारिक परिचालन चरण। कौन सा है इन चारों में से कि शिशु आंख, कान, हाथों से थिंक करते हैं? ठीक है, क्वेश्चन नंबर छह का राइट आंसर कमेंट्स बॉक्स में डालिए मित्रों कि कौन सा होगा। कंक्रीट परिचालन चरण, पूर्व परिचालन चरण, सेंसरी मोटर व्यवस्था या औपचारिक परिचालन चरण। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर छह का राइट आंसर क्या हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सब। तो क्वेश्चन नंबर छह का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों सी, सेंसरी मोटर अवस्था ऐसी अवस्था है जिसमें शिशु हाथ, कान, आंख से थिंक करता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। देखिएगा क्वेश्चन नंबर सात हमारा क्या पूछ रहा है। हमारा क्वेश्चन नंबर सात पूछ रहा है मित्रों, रिया एक वर्ग पिकनिक स्थापित करने के बारे में ऋषभ से सहमत नहीं है। रिया है जो एक पिकनिक स्थापित करने के बारे में ऋषभ से सहमत नहीं है। वह सोचती है कि बहुमत के अनुरूप नियमों को संशोधित किया जा सकता है। पियाजे के अनुसार इस तरह की सहकर्मी असहमति को संदर्भित करती है। क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, CTET ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है कि रिया एक वर्ग पिकनिक स्थापित करने के बारे में ऋषभ से सहमत नहीं, यानी एक वर्ग पिकनिक स्थापित करना है लेकिन रिया जो है ऋषभ से इस बात के लिए सहमत नहीं है। ठीक है, वह सोचती है कि बहुमत के अनुरूप नियमों को संशोधित किया जा सकता है, यानी उसका सोचना यह है कि बहुमत के अनुरूप नियमों को संशोधित किया जा सकता है। पियाजे के अनुसार इस तरह की सहकर्मी असहमति को संदर्भित करता है विषम नैतिकता, संज्ञानात्मक अपरिपक्वता, सी रिएक्शन या डी सहयोग की नैतिकता। यानी पियाजे के जो चार चरण है उसमें से किस चरण को ये संदर्भित करती है? ये जो हरकतें यानी ये जो तरीके बता रहा है रिया ने जो है ऋषभ से सहमत नहीं है वर्क पिकनिक के लिए, उसका सोचना है कि बहुमत के अनुरूप नियमों को संशोधित किया जा सकता है, तो पियाजे के किस चरण से संदर्भित करती है ये, ठीक है। यानी पियाजे ने जो चार चरण दिए उसमें किस चरण के अंदर जो है इस चीज को जो है कहा गया है, संदर्भित किया गया है, ये पूछ रहा है। तो क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों? डी, असहयोग की नैतिकता, सहयोग की नैतिकता। यानी क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर हो जाएगा सहयोग की, यानी पियाजे के अनुसार इस तरह की सहकर्मी असहमत संदर्भित करता है किससे? असहयोग की, सहयोग की नैतिकता, ठीक है, सहयोग की नैतिकता। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा स्टर्नबर्ग की त्रिकोणीय थियरी ऑफ इंटेलिजेंसी का एक प्रारूप है? स्टर्नबर्ग, ठीक है, मनोवैज्ञानिक हैं, और कह रहा है कि कौन सा स्टर्नबर्ग की त्रिकोणीय थियरी ऑफ इंटेलिजेंस का एक रूप है? प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस, प्रायोगिक बुद्धि, रिसोर्सफुल इंटेलिजेंस या गणितीय बुद्धिमत्ता। कौन है इन चारों में से स्टर्नबर्ग की त्रिकोणीय थियरी ऑफ इंटेलिजेंसी का एक रूप? क्वेश्चन नंबर आठ का यही पूछना है। तो फटाफट कमेंट्स बॉक्स में कमेंट डालिए मित्रों, कमेंट्स जरूर करिए कि क्लास कैसी लगती है आपको, और अच्छी लगती है तो लाइक करिए और शेयर भी करिए अपने मित्रों में। रोजाना शाम सात बजे, क्या बजे? शाम सात बजे मित्रों आपकी क्लास चलती है बाल विकास मनोविज्ञान की मैराथन। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर हो जाएगा ए, प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस। स्टर्नबर्ग की त्रिकोणीय थियरी ऑफ इंटेलिजेंसी का एक जो रूप है वो है प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और क्वेश्चन नंबर नौ देखिए क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर नौ का पूछना है, पहला इंटेलिजेंसी टेस्ट किसने किया था, यानी पहली बुद्धि परीक्षण विकसित किया, इन चारों में से किसने जो है विकसित किया पहली बुद्धि परीक्षण टेस्ट? डेविड वेक्सलर ने, अल्फ्रेड बिनेट ने, चार्ल्स एडवर्ड स्पेयरमैन ने या रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने। पहला इंटेलिजेंस टेस्ट यानी पहली बुद्धि बुद्धिमत्ता की जो टेस्ट जांच की गई उसको सबसे पहले किसने विकसित किया इन चारों में से? क्वेश्चन नंबर नौ का ये पूछना है। तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों? क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर हो जाएगा बी, अल्फ्रेड बिनेट ने पहला जो है बुद्धि इंटेलिजेंस को विकसित किया। अल्फ्रेड बिनेट ने विकसित किया था बुद्धि इंटेलिजेंट की पहली, ठीक है, टेस्ट का। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस देखिएगा, क्वेश्चन नंबर दस हमारा क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर दस हमारा पूछ रहा है मित्रों, ध्वन्यात्मक जागरूकता से तात्पर्य क्षमता, तात्पर्य क्षमता से है। ध्वन्यात्मक जागरूकता जो है से तात्पर्य क्षमता से है, यानी इसका तात्पर्य इन चारों में से किस क्षमता से है ये पूछ रहा है। ध्वनि संरचना को प्रतिबंधित और हेर फेर करता है ये, यानी ध्वन्यात्मक जागरूकता हेर फेर करता है। बी कह रहा है धारा प्रवाह और सटीक बोले ये, या सी जानना समझना और लिखना, या डी व्याकरण के नियमों में निपुण होना। यानी कि ये ध्वन्यात्मक जागरूकता जो है उसका तात्पर्य इन चारों में से किस क्षमता से है ये पूछ रहा है हमसे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों? क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर हो जाएगा ए, ध्वनि संरचना की प्रतिबंधित और हेर फेर करता है। यानी ध्वनात्मक जागरूकता जो क्या करता है उसका तात्पर्य है कि ध्वनि संरचना को प्रतिबंधित और हेर फेर करता है। ठीक है, आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या पूछ रहा है मित्रों हमसे। एक कक्षा में लिंग भेदभाव, यानी एक कक्षा है जिसमें लिंग भेदभाव हो रहा है, इसका मतलब ए छात्रों को प्रदर्शन को प्रभावित नहीं करता लिंग भेदभाव एक कक्षा में, छात्रों के कम प्रयास या प्रदर्शन के कारण हो सकता है, सी पुरुष छात्रों के लिए कम प्रयास या प्रदर्शन हो सकता है, और डी पुरुष शिक्षकों द्वारा उनकी। तो क्वेश्चन नंबर क्या पूछ रहा है मित्रों, कक्षा में लिंग भेदभाव, एक कक्षा में लिंग भेदभाव क्या दर्शाता है? ए छात्रों के प्रदर्शन को प्रभावित नहीं करता, बी छात्रों के कम प्रयास या प्रदर्शन के कारण हो सकता है, सी पुरुष छात्रों के लिए कम प्रयास या प्रदर्शन हो सकता है, और डी पुरुष शिक्षकों द्वारा उनकी महिला समकक्षों की तुलना में अधिक किया जाता है। यानी पुरुष शिक्षकों द्वारा उनकी महिला समकक्षों की तुलना में अधिक किया जाता है। क्या एक कक्षा में लिंग भेदभाव, ये पूछ रहा है। एक कक्षा में लिंग भेदभाव इन चारों में से क्या किया जाता है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का हमारे यही पूछ रहा है। तो मित्रों अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं और पहली बार देख रहे हैं या पहली बार मित्रों आप CTET जो है अटेम्प्ट करने जा रहे हैं, पहली बार एग्जाम में बैठेंगे, तो मैं यही कहूँगा कि आप एकदम जुड़ जाइए, क्योंकि आप जुड़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि किस तरह के क्वेश्चन CTET पूछता है। ठीक है, इकतीस जनवरी दूर नहीं है, बस कुछ ही दिन बचे हैं इकतीस जनवरी के, और आप खुद पे खुद जान जाएंगे कि हम सुपर टेट में जाने लायक हैं कि नहीं। तो कक्षा में एक लिंग भेदभाव क्या दर्शाता है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा बी, छात्रों के कम प्रयास या प्रदर्शन के कारण हो सकता है। यानी कक्षा में लिंग भेदभाव छात्रों के कम प्रयास या प्रदर्शन के कारण हो सकता है। यानी क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर बी।
आइए क्वेश्चन नंबर बारह देखिए। क्वेश्चन नंबर बारह हमारा पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सीखने की शैली का एक उदाहरण है? यानी सीखने की शैली का एक उदाहरण इन चारों में से कौन है? दृश्य सीखने की शैली में आता है, के क्रमिक सीखने की शैली में आता है, तथ्यात्मक सीखने की शैली में आता है, या टैक्टिकल सीखने की शैली में आता है। यानी इन चारों में से कौन है सीखने की शैली का उदाहरण? क्वेश्चन नंबर बारह का हमारे यही पूछना है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को देख के और इसके विकल्प को आप अंदाजा लगाइए कि सीखने की शैली में क्या है सबसे बेहतरीन विकल्प इन चारों में से। तो जाहिर सी बात है क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर हो जाएगा ए, दृश्य। दृश्य मतलब आप जब ब्लैक बोर्ड पर पढ़ रहे होते हैं एक टीचर के सामने, तो आप क्या करते हैं, देखते हैं और देख के उसको पढ़ते हैं। तो दृश्य एक ऐसा उदाहरण है सीखने की शैली का जो सबसे बेहतरीन है। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह हमारा क्या पूछ रहा है? एक शिक्षक कक्षा के काम को इकट्ठा करता है और पढ़ता है, फिर छात्र की जरूरतों को पूरा करने के लिए अगले पाठ की योजना बनाता है और समायोजित करता है, वह कर रहा है। ध्यान समझिएगा, एक शिक्षक कक्षा के काम को पहले इकट्ठा करता है फिर उसको पढ़ता है, मतलब जो चीज उसको पढ़ाना है उसके मटेरियल को पहले इकट्ठा करता है फिर और उसके बाद उसको पहले पढ़ता है, फिर छात्रों की जरूरतों को पूरा करने के लिए अगले पाठ की योजना बनाता है। जितना कर लेता है उसके बाद जरूरत की, छात्र की जो जरूरत पूरी करना उसके अगले पाठ की योजना वो बनाता है और समायोजित करता है। वह क्या कर रहा है इन चारों में से? सीखने का आकलन कर रहा है, अधिगम के रूप में मूल्यांकन कर रहा है, सीखने के लिए मूल्यांकन कर रहा है या सीखने पर मूल्यांकन कर रहा है। देखिएगा ये क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है और 2014 CTET में ये आ चुका है। अभी मैं आपको बता देता हूँ 2014 CTET में ये क्वेश्चन आ चुका है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर क्या हो जाएगा। मित्रों क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर क्या होगा कमेंट्स बॉक्स में बताइए। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों सी, सीखने के लिए वो मूल्यांकन कर रहा है। ठीक है, एक शिक्षक कक्षा के काम को इकट्ठा करके पढ़ता है और छात्र की जरूरत के अनुसार अगले पाठ की योजना बनाता है और समायोजित करता है, मतलब वह सीखने के लिए मूल्यांकन कर रहा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह हमारा क्या पूछ रहा है मित्रों? क्वेश्चन नंबर चौदह के हमारे पूछना है, देखिएगा थोड़ा और छोटा कर देते हैं, दिखाई दे पूरा विकल्प। क्वेश्चन नंबर चौदह पूछ रहा है, स्कूल आधारित मूल्यांकन के तहत काम करने वाले शिक्षक। स्कूल आधारित जो मूल्यांकन होता है उसके तहत काम करने वाले शिक्षक को कहते हैं अतिदेय है, क्योंकि उन्हें सोमवार परीक्षणों के अलावा लगातार परीक्षण करने की आवश्यकता है।
शिक्षक करने को यानी तहत काम करने को शिक्षक को व्यक्तिगत छात्रों को प्रत्येक विषय में प्रोजेक्ट कार्य सौंपने की आवश्यकता है। सी, अपने मूल्यों और दृष्टिकोणों का आकलन करने के लिए दैनिक आधार पर छात्रों का सूक्ष्मता से निरीक्षण करें। और डी, सिस्टम के लिए स्वामित्व की भावना महसूस करता है। स्कूल आधारित मूल्यांकन तहत एक काम करने वाला शिक्षक, ठीक है, क्या करता है इन चारों में से? क्वेश्चन नंबर चौदह का यही पूछना है। तो फटाफट बताइए कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर क्या हो जाएगा। नए है तो जुड़ जाइए, खासकर फर्स्ट यानी फर्स्ट यानी पहली बार अगर आप CTET के एग्जाम में बैठने जा रहे हैं मित्रों, तो आपको तो जुड़ना ही चाहिए, तभी जाके आपको समझ में आएगा। ठीक है, आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर हो जाएगा डी, सिस्टम के स्वामित्व की भावना महसूस करता है। स्कूल आधारित मूल्यांकन के तहत काम करने वाला शिक्षक जो है वो क्या महसूस करता है? सिस्टम के स्वामित्व की भावना महसूस करता है। ठीक है, आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह और इस वीडियो का आखिरी question, marathon class back to back पंद्रह क्वेश्चन का आखिरी क्वेश्चन हमारा पूछ रहा है, ग्रेड निशान से कैसे भिन्न है? ग्रेड जो है वो निशान से कैसे भिन्न है? यह प्रश्न निम्नलिखित में से किस वर्ग का है? डाइवर्जेंट, विश्लेषणात्मक, ओपन एडेड, समस्या समाधान। ग्रेड निशान से कैसे भिन्न है? इन्वर्टेड में देखिएगा है ये, ग्रेड निशान से कैसे भिन्न है, तो ये पूछ रहा है, ठीक है, कि ये क्या है, यह प्रश्न कैसा है, किस वर्ग का है, डाइवर्जेंट वर्ग का है, विश्लेषणात्मक, ओपन एडेड या समस्या समाधान। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर कमेंट्स बॉक्स में डालिए। और दोस्तों ये class marathon, marathon class means वो क्वेश्चन छाट के आपको दिए जा रहे हैं जो आगामी CTET में कुछ आए हैं और बाकी आने की हंड्रेड परसेंट संभावना है, उसी को देखते हुए रोजाना शाम सात बजे आपको ये मेरे वीडियो को आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में जो है आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा, जहां आपको इसका पीडीएफ भी मिलेगा, तो वहां भी जुड़ जाइए पीडीएफ के लिए। और इकतीस जनवरी का जो पेपर है उसको मिस मत करिएगा। अगर तैयारी में है तो चैनल पे जुड़ जाइए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए, लाइक करिए और शेयर करिए, कमेंट्स भी करिए। आइए देखते हैं इस मैराथन क्लास की आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों बी, विश्लेषणात्मक। ग्रेड निशान से कैसे भिन्न है, यह प्रश्न किस वर्ग को दर्शाता है? विश्लेषणात्मक वर्ग को दिखाता है। तो मित्रों कैसा लगा आज का हमारा ये वीडियो और कैसा लगा आज का हमारा बताया गया बाल विकास मनोविज्ञान मैराथन क्लास भाग सात का पंद्रह question back to back comments box में जरूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर करिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा, और नए हैं तो चैनल से जुड़ जाइए। तो दीजिए इजाज़त मित्रों, आज कल फिर मिलेंगे शाम सात बजे एक और नए वीडियो और बाल विकास मैराथन क्लास के पंद्रह क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।